हेलो गईस कैसे हैं आप लोग स्वागत हैं आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गईस की सेमसंग गैलेक्सी 885 5G phone में आप लोग Bluetooth problem को कैसे solve कर सकते हो अगर आपके पास एक Samsung Galaxy 885 5G phone है और इस phone में जो आपको Bluetooth problem देखने को मिल रहा है आपका जो यह Bluetooth है गाइस अगर on नहीं हो रहे है या किसी भी device के साथ जो आपका Bluetooth पेर नहीं हो रहे है याप connect तो हो रहे है लेकिन यह पर बार बार डिसकनेक्ट हो जा रहे है थोड़ा दिर बात या Bluetooth जो वह stop हो जा रहे है तो केसे आप लोग जो इस Bluetooth से related इन सब problems को जो है solve कर सकते हो तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाईस आप लोगों को इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पासा ना है वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए तो चलिए गैस वीडियो क स्टार्ट करते हैं ब्लूथूथ प्रोब्लेम को solve करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस phone के सेटिंग्स में जाना है सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रोल डाउन करेंगे तो आपको एक option देखने को मिलेगा गाईस जेनरल मेनेजमेंट का तो इस जनरल मेनेजमेंट के option पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रोल डाउन करेंगे तो आपको एक option मिलेगा reset का तो इस reset के option पर क्लिक कर दीजिए reset settings पर क्लिक करते ही आपका जो bluetooth settings होगा वो reset हो जाएगा और आपका जो bluetooth से related problems थे वो भी solve हो जाएंगे और अगर आपके phone में फिर से पसना हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजिए मिलते कर लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई